हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका chitransh atul के यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको MS Excel में जोड़ना, घटाना, गुणा करना और भाग करना बताऊंगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम अपनी एक्सेल की फाइल को खोल लेते हैं। तो यहाँ पे एक हमारे पास डेटा है जिसमें हमें इंटरनल मार्क और रिटर्न मार्क का टोटल करना है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम एक बराबर का निशान लगाएंगे। इसके बाद हम इन सेलों का एड्रेस यहाँ पर दे देंगे। तो हमारे ये वाले सेल का एड्रेस प्लस का निशान लगाएंगे और फिर ये वाले सेल का एड्रेस यहाँ पर हम सिलेक्ट करेंगे और इंटर की को हम प्रेस करेंगे। तो यहाँ पे दोनों का टोटल निकल कर आपका आ जाएगा। एक बार फिर से देख लेते हैं। सबसे पहले बराबर का साइन लगाना है, फिर सी फोर और प्लस का निशान, फिर डी फोर, तो आपका यह टोटल निकल कर आ जाएगा। इस फॉर्मूले को हम कॉपी भी कर सकते हैं। इसके लिए हमें जो सेल है हमारा टोटल वाला, उसके बिल्कुल कॉर्नर पे जाना है और जब यह प्लस जैसा साइन आ जाए तो इसको पकड़ के नीचे खींच देना है, ड्रैग कर देना है। तो सभी सेलों में आपका यह फॉर्मूला अप्लाई हो जाएगा। चलिए अब हम टोटल एक और प्रकार से सीखते हैं। सम का फॉर्मूला लगाकर हम सीखते हैं कि टोटल कैसे निकलेगा हमारा। तो यहाँ पर एक और डेटा है मेरे पास जिसमें कुछ वैल्यू है हमारे पास और हम इनका सम फॉर्मूले की मदद से टोटल निकालेंगे। तो यहाँ पर बराबर का साइन लगाएंगे और S U M sum type करेंगे। इसके बाद एक ब्रैकेट ओपन करेंगे और उस रेंज को हम सिलेक्ट करेंगे जिसको हमें टोटल करना है। तो यहाँ पे यहाँ से लेके पूरा हम इसको सिलेक्ट कर लेंगे। इस तरीके से माउस की सहायता से हम इसको ड्रैग करेंगे इस तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पे सी थ्री वाला कॉलम देखो, ये सी थ्री है और लास्ट वाला कॉलम है हमारा सी एच। तो हम इसको इस तरीके से ड्रैग करके एंटर दबा देंगे। एक बार फिर से मैं आपको बता देता हूँ, बराबर का साइन लगाना है, S U M sum type करना है, फिर एक ब्रैकेट ओपन करना है और फिर यहाँ से लेके यहाँ तक पूरी रेंज को हमें सिलेक्ट कर देना है और कोष्टक को बंद करके एंटर की प्रेस करनी है। तो सम फॉर्मूले की मदद से आपका यह काम हो जाएगा। इसके अलावा आप एक ऑटो सम का यूज करके भी टोटल निकाल सकते हो। यहाँ पे देखिए आपको ऑटो सम दिखाई देता है। तो कुछ नहीं करना है, हमें जिस सेल में हमें टोटल चाहिए उस पर क्लिक कर लेंगे और ऑटो सम पे क्लिक करेंगे।
तो यहाँ पर वह सम का फॉर्मूला ऑटोमेटिक लगा देता है। पर यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि इसने जो रेंज सेलेक्ट की है वो गलत कर ली है, तो यहाँ हम मैनुअली उसकी रेंज को सिलेक्ट करवा देंगे। तो इसको हम ये वाली रेंज पर माउस से क्लिक करके सिलेक्ट कर लेंगे। तो अब देखिए फॉर्मूला लग गया है और यहाँ पर हम एंटर की प्रेस करेंगे। इसी तरह से हम इस वाले फॉर्मूले को भी ड्रैग कर देंगे तो इससे यह कॉपी हो जाएगा। चलिए इसके बाद हम देखते हैं कि घटाना कैसे है हमें एम एस एक्सेल में, माइनस कैसे करना है। तो यहाँ पर एक डेटा है जिसमें प्राइस दिया हुआ है और डिस्काउंट दिया हुआ है। तो आप तो हम इसको अब सबसे पहले बराबर का साइन लगाएंगे, प्राइस वाला सेल लेंगे और फिर माइनस का निशान लगाकर हम डिस्काउंट वाले सेल को सिलेक्ट करेंगे और एंटर की प्रेस करेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमारा पचास रुपये कम होकर यह वैल्यू आ चुकी है। एक बार फिर से मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले बराबर लगाना है, फिर प्राइस लेना है, माइनस का चिन्ह लगाना है और डिस्काउंट वाला सेल को सिलेक्ट करना है और एंटर की प्रेस करना है। इसको भी आप कॉपी कर सकते हैं। देखिए तो यह फॉर्मूला हमारा अप्लाई हो जाए। दोस्तों इस वाली टेबल में एक हमें पॉइंट के बाद जीरो जीरो वैल्यू दिख रही है। अगर आपके में जीरो जीरो नहीं आ रहा है तो मैं आपको बता देता हूँ कैसे आता है। सबसे पहले देख लेते हैं, जैसे हमने यहाँ पे फाइव पॉइंट जीरो जीरो लिखा हो, जैसे ही हम एंटर की प्रेस करेंगे तो ये पॉइंट के बाद जीरो नहीं लग रहा है। तो इसके लिए हम अपने टेबल के डेटा को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे। पहला है इंक्रीज डेसिमल, दूसरा है डिक्रीज डेसिमल। तो यहाँ पर हम इनका उपयोग करके जीरो जीरो को बढ़ा सकते हैं और डिक्रीज का उपयोग करके जीरो जीरो को कम कर सकते हैं। तो जितनी भी आपको डेसिमल की आवश्यकता हो आप अपने अनुसार यहाँ से इंक्रीज और डिक्रीज कर सकते हैं। चलिए अब हम चलते हैं अगली सीट की तरफ अपनी, जहाँ पर हमने गुणा करना सीखना है। तो यहाँ पर सबसे पहले हमें कुछ प्राइस दी हुई है और क्वांटिटी दी हुई है आइटम्स की, तो हमें यहाँ पे टोटल अमाउंट गुणा करके निकालेंगे। सबसे पहले बराबर का साइन लगाएंगे और प्राइस वाले सेल को सिलेक्ट करेंगे। अब यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन करने के लिए हमें स्टार का यूज करना होगा, तो स्टार लगाएंगे और क्वांटिटी वाले सेल को सिलेक्ट कर लेंगे और एंटर की को प्रेस करेंगे। एक बार फिर से देख लीजिए, सबसे पहले बराबर लगाना है, फिर प्राइस लगाना है और फिर स्टार लगा के क्वांटिटी वाले सेल को हमें सिलेक्ट करना है। देखिए तो यह आपका अप्लाई हो जाएगा। इसको भी हम कॉपी कर सकते हैं, तो सारे फॉर्मूला हमारा कॉपी हो जाएगा। इसके बाद हम चलते हैं division की तरफ, हमें भाग करना है। तो यहाँ पर एक डेटा है जिसके यहाँ पर टोटल प्राइस है और क्वांटिटी लिखी हुई है। तो हमें यहाँ पर पर पीस का रेट निकालना है। तो सबसे पहले बराबर लगाएंगे, फिर सी थ्री वाले सेल को हम सिलेक्ट करेंगे, प्लस का साइन सॉरी यहाँ पर हम बटे का साइन लगाएंगे और क्वांटिटी वाले सेल के एड्रेस को सिलेक्ट करेंगे डी थ्री और एंटर की प्रेस करेंगे। तो यहाँ पर इसने अपने को एक पीस का रेट दे दिया है। फिर से देख लीजिए, सबसे पहले बराबर लगाना है, फिर क्वांटिटी टोटल प्राइस वाला सेल को सिलेक्ट करना है, बटे का निशान लगाना है और डी फोर जो कि क्वांटिटी वाला सेल है उसको सिलेक्ट करना है और इंटर की को हमें प्रेस करना है। इसी तरह से हम इस वाले फॉर्मूले को भी कॉपी कर देते हैं जैसे हमने पहले किया है। तो यह हमारा सभी सेलों में अप्लाई हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर हम आपको बिल्कुल बेसिक से एम एस एक्सेल सिखा रहे हैं। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।